Question number 10 है CD and GH are respectively the bisector of angle ACB. ACB, angle ACB का बाइसेक्टर है CD, ऐसे ही E F E G F, E G F का बाइसेक्टर है एंगल बाइसेक्टर GH, ठीक है। साथ साथ आपको इंफॉर्मेशन गिवन है कि ये क्या करते हैं, other side A B, A B को डी पॉइंट पे और ऐसे ही एफ ई को एच पॉइंट पे टच करते हैं of triangle A B C and E F G, ठीक है। साथ साथ आपको ये इंफॉर्मेशन गिवन है कि जो ट्रायंगल ए बी सी और ई एफ जी है ये दोनों के दोनों ट्रायंगल क्या है, सिमिलर ट्रायंगल है। तब हमारा जो पहला पार्ट कहता है, पहला पार्ट ये कहता है so that C D upon G H, C D upon G H and A C upon F G को इनका रेशियो क्या करना है, इक्वल प्रूव करना है। जो इन्फॉर्मेशन हमें गिवन है, गिवन इंफॉर्मेशन क्या है हमारे पास, गिवन में है कि ये जो सी डी और जी एच है ये क्या है, एंगल बाइसेक्टर है। C D and G H are bisector of, of angle C and angle G respectively, ठीक है। अगर ऐसा कुछ है तो मैं इससे क्या लिख सकता हूं, देखो ऑलरेडी इंफॉर्मेशन गिवन है ट्रायंगल एबीसी, ये वाला ट्रायंगल और ये वाले ट्रायंगल क्या है, दोनों के दोनों सिमिलर हैं। सिमिलर हैं तो ट्रायंगल, अगर ट्रायंगल सिमिलर होते हैं तो उनके एंगल्स क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। तो एंगल ए एंगल एफ के इक्वल होगा, एंगल बी एंगल ई के, एंगल सी एंगल जी के। तो एंगल सी किसके इक्वल होगा, एंगल जी के, ठीक है। यहां से जो इंफॉर्मेशन मैं लिख सकता हूं, एंगल सी इक्वल होगा एंगल जी के, तो इनका जो बाइसेक्टर है, अगर मैं इन दोनों को किससे मल्टीप्लाई कर दूं, हाफ से मल्टीप्लाई कर दूं तो हाफ हो जाएगा ना इनका, half of angle C and half of angle G भी क्या होगा, इक्वल होगा, क्योंकि दोनों अगर इक्वल हैं, दो नंबर अगर आपस में इक्वल हैं तो उनके हाफ भी इक्वल होंगे, ठीक है। अगर मैं एंगल सी का हाफ लिखना चाहूं तो क्या लिख सकता हूं, एंगल सी का हाफ या तो लिख सकता हूं एंगल सी ये है, इसका हाफ ये क्या कर रहा है, बाइसेक्ट कर रहा है, एंगल बाइसेक्ट कर रहा है, ये हाफ और ये हाफ आपस में इक्वल है, ये हाफ और ये हाफ इक्वल है, तो हाफ कहूंगा अगर एंगल सी का तो दोनों में से कुछ भी लिख सकता हूं क्योंकि दोनों इक्वल हैं, ठीक है। उसने क्या कर दिया, एंगल बाइसेक्टर क्या करता है, दो बराबर एंगल में डिवाइड कर देता है। तो या तो अगर मैं हाफ एंगल हाफ सी कहूं तो आप या तो इधर वाला ले सकते हैं, इधर वाला ले सकते हैं। तो इससे आप लिख सकते हो angle Half angle A C D, A C D, A C D किसके, F G H, F G H. ऐसे ही डी सी बी, अगर आप ये वाला लेते तो डी सी बी तो ये इक्वल हो जाता है एच। हालांकि ये चारों के चारों इक्वल होंगे, ठीक है, ऐसा नहीं है कि डी सी बी इसी के इक्वल होगा, क्योंकि सपोज एग्जांपल ले लेते हैं, सपोज ये हंड्रेड डिग्री का होता, हंड्रेड डिग्री का एंगल बाइसेक्ट करते ये भी फिफ्टी ये भी फिफ्टी, और ऐसे ये दोनों ऑलरेडी इक्वल है एंगल सी और एंगल जी, तो ये हंड्रेड डिग्री होगा तो हंड्रेड का फिफ्टी फिफ्टी, यानी चारों फिफ्टी तो आपस में इक्वल होंगे। तो यहाँ पे जो एंगल लिख रहा हूँ ये इंटरचेंजेबल है, आप किसी को भी किसी के इक्वल लिख सकते हैं। फिलहाल एच जी ई क्या होंगे आपस में इक्वल होंगे। ये है हमारा गिवन वाला पार्ट। गिवन वाली इंफॉर्मेशन से मैं ये निकाल सकता हूँ, ठीक है। इसको मैं इक्वेशन वन कह देता हूँ, जिसका इस्तेमाल कभी ना कभी होगा, ठीक है। पहला पार्ट है मेरा, पहला पार्ट है क्वेश्चन का C D G H. C D और जी एच जिस हिस्से में आ रहे हैं वो एक्चुअल में कौन सा ट्रायंगल दिख रहा है, वो ट्रायंगल दिख रहा है ये वाला, ठीक है। यानी ये ट्रायंगल और ऐसे ही ये ट्रायंगल, क्या करना है मेरे को, सिमिलर करना है। अगर ये ट्रायंगल मैं क्या कर दूं, सिमिलर कर दूं तो मेरा काम हो जाएगा। दो ट्रायंगल सिमिलर हो जाएंगे तो उनका करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो भी इक्वल होगा। दो ट्रायंगल सिमिलर करने के लिए मुझे कई सारी चीजें देखनी होती हैं। फिलहाल मुझे क्या दिख रहा है, मुझे ऑलरेडी दिख रहा है ए और एफ आपस में इक्वल होंगे क्योंकि दोनों ट्रायंगल ऑलरेडी सिमिलर हैं। सिमिलर ट्रायंगल के एंगल बड़े वाले ट्रायंगल के हैं आपस में सिमिलर हैं, तो उसी का हिस्सा ए है उसी का हिस्सा एफ है, तो दोनों, दोनों एंगल क्या होंगे आपस में इक्वल होंगे, पहली चीज। दूसरी चीज ये, ये जो हाफ है एंगल सी तो पूरा है, एंगल सी का क्या आ रहा है इसमें आधा हिस्सा आ रहा है, ऐसे एंगल सी का एंगल जी का आधा हिस्सा इसमें आ रहा है। अभी अभी हमने डिस्कस कर दिया एंगल सी का हाफ और एंगल जी का हाफ हम क्या लिख सकते हैं, तो ये दोनों अगर एंगल सी एंगल जी के इक्वल होगा, क्यों इक्वल होगा, क्योंकि बड़े वाले ट्रायंगल आपस में सिमिलर है, सिमिलर है तो उनके तीनों एंगल आपस में इक्वल होंगे, तो उनका हाफ करने पे उनके हाफ भी क्या होंगे आपस में इक्वल। एंगल सी का हाफ क्या है, D G D C A और यहां से एफ जी एच, जो हमने इक्वेशन वन में लिख रखा है। तो इस इक्वेशन को कैसे लिखा जा सकता है, फर्स्ट पार्ट को लिखा जा सकता है in triangle, in triangle A C D, A C D, in triangle A C D and triangle F G H, F G H. इन दोनों ट्रायंगल में मुझे क्या मिल रहा है, पहले एंगल एफ और एंगल ए क्या है आपस में इक्वल है। Angle A is equal to angle F, ये दोनों इक्वल क्यों हैं, क्योंकि जो बड़े वाले एंगल हैं angle A C B, A B C और एफ जी एच क्या है दोनों सिमिलर हैं इस वजह से। तो ये ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि triangle A B C is similar to, ये गिवन है आपको कि एफ ई जी के सिमिलर है। अगर दो ट्रायंगल सिमिलर होते हैं तो उनकी करस्पॉन्डिंग जो एंगल्स हैं वो भी आपस में इक्वल होते हैं, क्योंकि ये इसका करस्पॉन्डिंग एंगल है, ये इसका करस्पॉन्डिंग एंगल, ये आपस में इक्वल होंगे, पहली चीज। दूसरी चीज, फ्रॉम इक्वेशन वन से मैं क्या लिख सकता हूं, angle A A C D, angle A C D और यहाँ से angle F G H F G H दोनों क्या होंगे? इक्वल होंगे। इक्वल होंगे कैसे कह रहा हूं मैं? From equation one. Equation one में मैंने एक्सप्लेन कर दिया है, क्योंकि ये दोनों क्या कर रहे हैं? एंगल बाइसेक्ट कर रहे हैं। एंगल बाइसेक्ट कर रहे हैं तो एंगल सी और एंगल जी आपस में इक्वल होंगे। एंगल जी और एंगल सी आपस में इक्वल क्यों हो रहे हैं? क्योंकि दोनों सिमिलर ट्रायंगल के पार्ट हैं। उनका हाफ भी क्या होगा? आपस में इक्वल होगा। अगर मैं दोनों तरफ हाफ से मल्टीप्लाई कर दूं तो एंगल सी के हाफ को या तो ये लिखा जा सकता है या ये। अगर ये लिखोगे तो ये पार्ट इसके इक्वल हो जाएगा, एंगल जी का हाफ ये लिख सकते हो आप। तो इक्वेशन वन से हम ये लिख सकते हैं। अब मुझे दो ट्रायंगल में दो एंगल क्या दिख गए? इक्वल। दो ट्रायंगल में अगर दो एंगल इक्वल हैं, इसका मतलब मैं उसको क्या कर सकता हूं? कॉन्ग्रुएंट सिमिलर प्रूव कर सकता हूं। A C D is similar to triangle F G H. किससे कहा मैंने ये? बाई ए ए सिमिलैरिटी से, एंगल एंगल सिमिलैरिटी से मैं ये कह सकता हूं। अगर ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर हैं तो अगर कोई दो ट्रायंगल सिमिलर होते हैं तो उन, उनकी करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो भी क्या होता है? आपस में इक्वल होता है। इसकी करस्पॉन्डिंग साइड मुझे जो दिख रहा है वो चाहिए पहले, ठीक है। ए सी और एफ जी, ए सी यहाँ यहाँ पे है, पहले हम क्या लिख लेते हैं? सी डी, लास्ट वाली साइड सी डी, यहाँ लास्ट की लिखिए तो यहाँ भी लास्ट की जी एच अपॉन जी एच किसके साथ इक्वल होगा? ए सी, पहले की दो A C H F G, F G के इक्वल होगा। पहला पार्ट क्या हो गया? सॉल्व हो गया। ऐसे ही सेम तरीके से हम क्या करेंगे, D C B, D C B यानी नीचे वाले जो ट्रायंगल हैं, कौन से ट्रायंगल, ये हाईलाइट कर देता हूं ताकि देखने में आसानी रहे, ठीक है। तो ये जो ब्लू वाले ट्रायंगल हैं, इन दोनों ट्रायंगल को क्या करना है, हमने सिमिलर प्रूव करना है। जैसे हमने ऑरेंज वालों को सिमिलर प्रूव किया, वैसे हम ब्लू वालों को भी क्या कर सकते हैं, सिमिलर प्रूव कर सकते हैं। कैसे? सेम सिचुएशन अगेन, क्योंकि ऑलरेडी बड़े वाले ट्रायंगल का पार्ट है बी और बड़े वाले ट्रायंगल का पार्ट है ई। बड़े वाले दोनों ट्रायंगल आपस में क्या है, सिमिलर हैं, तो उनके जो एंगल होंगे वो भी आपस में क्या होंगे, इक्वल होंगे। तो ये एंगल बी और एंगल ई क्या हो गया, आपस में इक्वल हो गए, पहली चीज। दूसरी चीज अगेन एंगल सी का हाफ, ये एंगल सी है, एंगल सी और एंगल जी इक्वल है बड़े वाले ट्रायंगल की वजह से। एंगल सी और एंगल जी इक्वल है तो उनके हाफ भी क्या होंगे, इक्वल होंगे, जो सेम सिचुएशन है। तो इक्वेशन वन में जो मैंने लिखा अगेन एंगल सी का हाफ, ये भी तो ले सकते हो ना, फिफ्टी फिफ्टी वाला केस, अगर हंड्रेड का हाफ फिफ्टी है तो ये फिफ्टी भी तो हो सकता है। तो आप एंगल सी का हाफ डी सी बी भी ले सकते हो, डी सी बी और यहाँ एच जी ई, तो ये दोनों क्या होंगे, आपस में इक्वल होंगे। तो सेम सिचुएशन जैसे यहां हुई उसी सिचुएशन से ये दोनों क्या हो जाएंगे, ट्रायंगल सिमिलर हो जाएंगे। इसी को हम लिख लेते हैं। तो हमारा सेकंड पार्ट है in triangle इन ट्रायंगल क्या थे ट्रायंगल? ट्रायंगल थे DCB and triangle HGE, ये दो ट्रायंगल थे। पहली चीज हमको क्या मिली थी कि जो सी एंगल बी और एंगल ई, एंगल बी इधर से एंगल बी और इधर से एंगल ई क्या है आपस में इक्वल है। क्यों इक्वल है ये? क्योंकि ट्रायंगल एबीसी, बड़े वाले ट्रायंगल एबीसी सिमिलर है ट्रायंगल एफईजी के। ये दोनों ट्रायंगल क्या है आपस में सिमिलर हैं, तो उनके करस्पॉन्डिंग जो एंगल है वो भी आपस में इक्वल होंगे। इस वजह से बी ए और एंगल ई आपस में इक्वल हो गए। पहली सिचुएशन ये। दूसरी, जो एंगल सी का हाफ है, एंगल सी के हाफ को इक्वेशन वन से, इक्वेशन वन से क्या लिख सकता हूं, angle D C B H G, यहां पे गलत लिख दिया कुछ, एच जी एच नहीं हो सकता ना, H G E, angle D C B equal to angle H G E के है। कहां से लिख दिया मैंने इसको, फ्रॉम इक्वेशन वन। इक्वेशन वन में मैंने एक्सप्लेन किया हुआ, वहां से लिख दिया। तो मुझे क्या दिख रहा है, दो ट्रायंगल में दो एंगल इक्वल हैं, तो by A A similarity criteria triangle DCB is similar to triangle HGE। दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो गए। थर्ड पार्ट पे आते हैं। थर्ड पार्ट था हमारा DCA, triangle DCA, DCA को सिमिलर कर रहे हैं ट्रायंगल HGF के, जो ऑलरेडी फर्स्ट पार्ट में ही सॉल्व हो चुका है। DCA, DCA, FGH, FGH, हम जब एक फर्स्ट पार्ट को सॉल्व करने की कोशिश कर रहे थे उसी में हमने एक्चुअल में थर्ड पार्ट भी सॉल्व कर दिया है। तो ये क्वेश्चन 10 कंप्लीट होता है।